दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर सेल डिप्लोमा होल्डर्स पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिनिश्ट्री ओफ रेलवे की तरफ से वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी अलग-अलग ब्रांचों के लिए वेकेंसी रहेगी यहाँ पर सिविल, अलेक्रिकल और मेकेनिकल इंजिनियर से लिजबल रहेंगे औल अवर इंडिया के कंडिडेट यहाँ पर अफलाई कर पाएंगे बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोम में आपको जोब सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाट्ट सब ग्रुप को भी जोईन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हम हैं के ओफिसल नोटिस पर नोटिस आपका राइट से लिम्टेट की तरफ से निकाला गया है ये आपकी एक नौरत्म कंपनी है मिनिस्ट्री ओफ रेल्वे में आती है और गोर्मेंट ओफ इंडिया का इंटरप्राइज़ है नेक्स अम बात कर लेते हैं आपकी वेकेंसी लिटेल के बारे में तो पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है रिसिडेंट इंजिनियर के लिए तोटल यहाँ पर आपकी 20 पोस्ट वेकेंसी रहेगी नेक्स अम बात कर लेते हैं आपकी वेकेंसी को यहाँ पर केटेगरी वाइस के से बाट आ गया है तो यू आर के लिए यहाँ पर 9 पोस्ट वेकेंसी रहने वाली है EWS candidate के लिए दो पोश्ट उपर वेकेंसी है OBC के लिए 5, SC के लिए 3 और ST candidate के लिए यहाँ पर एक पोश्ट पर वेकेंसी रहने वाली है अपरे जीमिट यहाँ पर आपकी 40 साल रहेगी अब बात कर लेते हैं आपकी qualification के बारे में तो यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने full time में diploma किया है civil engineering में आप यहाँ पर releasable रहेंगे आगे आपको बताया है अगर आपने full time में diploma किया है electrical या फिर electrical and electronic engineering में और इसके साथ ही minimum आपके पास 3 साल का work experience से आप यहाँ पर releasable रहेंगे next आपके selection process के बारे में तो selection process यहाँ पर आपका return test के आधार पर होने वाला है total यहाँ पर आपसे 125 नंबर के 125 questions पूछ जाएंगे इसके लिए आपको धाई घंटे का समय मिलेगा और यहाँ पर आपकी कोई भी negative marking नहीं रहेगी job basically यहाँ पर आपकी contract based पर रहने वाली है initially appointment यहाँ पर आपकी एक साल के लिए रहेगी बाकी से आपकी performance और requirement के हिसाब से आगे extent किया जाएगा बात करें आपके pay level के बारे में तो salary यहाँ पर आपको लगभग 31,000 रुपे प्रतिमन्थ मिलने वाली है application fees के बारे में आपको बताया है अगर आप general या फिर OVC category में आते हैं तो application fees यहाँ पर आपको 600 रुपे देनी है अगर आप EWS, SCHT या फिर PWBD category में आते हैं तो application fees यहाँ पर आपको 300 रुपे देनी है जब आप लोग यहाँ पर अपना application form fill up करोगे तो वहाँ पर आपसे exam centers का preference पूछा जाएगा तो जो भी nearest location है आपकी यहाँ पर आप लोगों से यहाँ पर चूज कर सकते हैं इसके साथ यहाँ पर आप लोगों को आपका syllabus भी दिया गया है आप लोग यहाँ पर अपना syllabus देख सकते हैं लास्ट हम बात कर लेते हैं आपकी important date के बारे में तो form online होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 20 अप्रेल से last date यहाँ पर आपकी 30 अप्रेल रहेगी admit card यहाँ पर आपका 30 अप्रेल को जारी कर दिया जाएगा और return test यहाँ पर आपका 5 मई को होने वाला है अगर आपनी diploma किया है relevant branch में minimum आपके पास 3 साल का work experience है आप यहाँ पर apply कर सकते हैं अभी के लिटना ही मिलते हैं next video में